Welcome back to Suraj computer. Suraj computers में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं HP LaserJet 1010 printer. यह printer बहुत ही अच्छा printer होता है और इस प्रिंट में ब्लैक एंड वाइट कॉपी निकलती है। इस printer में प्रिंट कॉपी और स्कैन तीनों फैसिलिटी नहीं होती है, इसमें केवल आप प्रिंट ही निकाल सकते हैं। इस printer में क्या इशू आ रहा है, जब भी हम प्रिंट की कमांड देते हैं तो ये प्रिंट नहीं देता और राइट हैंड साइड में रेड लाइट ब्लिंक करने लगती है। अगर आपके एच पी दस दस printer में भी कुछ इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ये भी बताएं कि आपको हमारी वीडियो से कुछ बेनिफिट हो रहा है या नहीं। अगर आपको बेनिफिट हो रहा है तो ये कमेंट करके हमें बताइए, जिससे कि हमारा हौसला बढ़ता है और हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आते हैं। आगे हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि ये इस तरह की प्रॉब्लम क्यों आती है और इसे कैसे सोल्व किया जा सकता है। सबसे पहले इसके कवर को ओपन करते हैं, इसके बाद कार्टेज को बाहर निकालते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये पेपर पिकर है जो पेपर को पिक करने में का, करने के काम में आता है। अगर ये रफ़ हो जाता है और इस पर डस्ट जम जाती है तो इस वजह से ये पेपर पिक नहीं कर पाता और इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो इसे हम थिनर से क्लीन करते हैं। साफ़ करने थिनर को टिश्यू पेपर पर लगाकर इसके जो रोलर को धीरे धीरे साफ़ करते हैं। इसको ज़्यादा टाइट से आपको क्लीन नहीं करना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा तेज़ दबाव के साथ क्लीन करोगे तो वो फट सकता है। तो धीरे धीरे आप इसको क्लीन करिए। आप वीडियो में देख सकते हैं जैसे कि क्लीनिंग हो रही है, ऐसे ही आप क्लीन करें। के बाद इसमें कार्टेज लगाकर देखते हैं। अब हम कमांड देकर देखेंगे कि printer कमांड लेता है या नहीं, मीन्स पेपर पिक करता है या नहीं। ये जब आप देखेंगे, ये अब आप देखेंगे कि printer से प्रिंट निकल रहा है और हमारा printer रेडी हो गया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमें आप कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। और अगर आपकी printer में कुछ भी प्रॉब्लम है तो हमें व्हाट्सअप करें और हमें बताएं अपनी प्रॉब्लम, हम उसका आपको अच्छे से अच्छा सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे। हमारा जो एक्सपर्ट होगा, printer का जो एक्सपर्ट होगा, वो आपसे बात करेगा वो व्हाट्सअप पर और आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें।